hello friends, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Renu the kitchen channel पे। तो आज मैंने बहुत ही बढ़िया सा cake बनाया है। आप सभी को मालूम है बाज़ार बंद है, बाज़ार में की चीज़ हम खा नहीं पा रहे हैं। तो देखिए बहुत ही स्पंजी, बहुत ही बढ़िया ये Suji ka cake मैं आप सभी के साथ आज शेयर करने वाली हूँ। बच्चों के लिए तो बहुत ही बढ़िया cake बनेगा, बच्चों की फरमाइशें पूरी करिए। ये देखिए, अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लें, क्यों आप सभी को मेरे चैनल पर अच्छी रेसिपी देखने को मिलेंगी। बेल आइकन बटन को तो चलिए उसके लिए हमने यहाँ पे सामान रख लिया है। और सामान क्या-क्या लगेगा, यहाँ पे मैंने सूजी ले ली है, सूजी मैंने बारीक वाली ली है, और ये दही ले लिया है, दही मैंने एक कटोरी लिया है। और यहाँ पे ये मैंने बेकिंग पाउडर और खाने वाला सोडा लिया है एक एक चम्मच। और ये तेल है, खाने वाला तेल, ऑयल। और ये शक्कर है, शक्कर पीसी नहीं है, आप बिना पीसी भी डाल सकते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि पीसी ही हो। Suji ka cake बना रहे हैं आज हम, बिल्कुल बाज़ार जैसा है। यहाँ पे मैंने दही डाल लिया है बाउल में। अब जो ये शक्कर है, शक्कर को भी इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा इसको हम मिला लेंगे पहले। तो सबसे पहले हम इसको मिला लेंगे दोनों चीज़ों को अच्छे से। ये देखिए, अब इसमें मैंने शक्कर मेल्ट कर ली है दही में। अब इसमें ऑयल डालेंगे, खाने वाला ऑयल, और इसको भी हम अच्छी तरीके से फेंट लेंगे जब तक कि ये तेल इसमें अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब नहीं हो जाता। अच्छी तरीके से फेंटेंगे इसको बढ़िया तरीके से। ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से फेंट लिया है। ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से ऑयल मेरा इसमें मिल चुका है, शक्कर, दही और ऑयल। अब इसमें हम डालेंगे धीरे धीरे करके सूजी डालेंगे, धीरे धीरे करके ही डालें और इसको मिलाते जाएं, फेंटते जाएं। Suji ka cake बना रहे हैं आज हम घर पे, बच्चों के लिए बहुत ही बढ़िया cake बनेगा। अच्छी तरीके से इसको फेंटिए। अब देखिए इसमें अब मैं थोड़ी सी सूजी और डालती हूँ, जितनी हमें ज़रूरत पड़े हम उतनी डालती जाएं, इकट्ठा एकदम नहीं डालनी है हमें सूजी इसमें। और इसको हम फेंटते जाएंगे इस तरीके से, अच्छी तरीके से इसको फेंटते जाएंगे। बहुत ही बढ़िया cake बनेगा आज। आप इस तरीके से अगर cake बनाएंगे तो बहुत ही बढ़िया बनेगा, बच्चों को भी बहुत मज़ा आएगा इस cake को खा के। यहाँ पे देखिए ये फेंट रही हूँ मैं, बहुत ही अच्छी तरीके से फेंटना है इसको, तभी cake हमारा बढ़िया स्पंजी और सॉफ्ट बनेगा। अब यहाँ पे मैं इसमें ये आधा मग्गा मैंने दूध लिया है, आधा मग, इसको भी हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, एकदम नहीं डालेंगे। आधे कप में दूध लिया है मैंने, उसमें थोड़ा सा दूध और बचा लिया है मैंने, ज़रूरत पड़ेगी तो पीछे से देखिए मैं और डाल रही हूँ। अब इसको भी फेंट लेंगे हम अच्छी तरीके से। ये देखिए ये भी बढ़िया तरीके से फिट चुका है।
अब इसमें मैं डालूँगी खाने वाला सोडा और बेकिंग पाउडर, दोनों चीज़ें हम डाल देंगे इसमें। और इसके ऊपर थोड़ा सा मैं पानी डालूँगी इस तरीके से। तो ये देखिए बढ़िया से झाग आ गए हैं इसमें। अब इसको भी हम फेंट लेंगे अच्छी तरीके से, एक ही डायरेक्शन में इसको हमें फेंटना है इस तरीके से। देखिए बढ़िया तरीके से इसको जितना आप फेंटेंगे उतना ही हमारा cake बहुत ही बढ़िया बनेगा, बिल्कुल बाज़ार जैसा बनेगा। लगेगा ही नहीं कि ये cake हमने घर पे बनाया है और लगेगा ही नहीं कि ये Suji ka cake है। अगर आप इस तरीके से अगर cake को बनाएंगी तो यहाँ पे ये हमने फेंट लिया है। यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है और उस पर हम तेल लगा के इसको ग्रीस कर लेंगे चारों तरफ अच्छी तरफ से हम। अब इस पर हम लगाएंगे बटर पेपर। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो ऑयल लगा के आप मैदा भी छिड़क सकते हैं, गेहूं का आटा भी छिड़क सकते हैं, अच्छी तरीके से करके इसको डाल सकते हैं। अब यहाँ पे जो ये पेस्ट तैयार किया था हमने उसको डाल देंगे cake का बैटर। ये देखिए अब इसको हम टैप करेंगे दो तीन बार, जो इसमें बबल हो वो अच्छी तरीके से इसमें फूट जाए, रहे नहीं बिल्कुल भी। इसमें मैं थोड़ा सा चॉकलेट फ्लेवर डाल दूँगी। अगर आप पे नहीं है अभी इस टाइम तो आप इसको स्किप कर सकती हैं, वैसे भी बना सकती हैं, वैसे भी बहुत बढ़िया बनेगा। यहाँ पे मैंने ओवन रख दिया था गरम करने के लिए। ये देखिए यहाँ पे ये अच्छी हीट हो गई है इसकी। अब मैं इसको पकने के लिए रख दूँगी अपने cake को। ये देखिए ढक के अब इसको हम पकने देंगे। चलिए आइए खोल के देखते हैं। ये देखिए अभी हमारा पका नहीं है, इसको हमने 25 से 30 मिनट तक पकाना है। बहुत ही ये देखिए मैं देखते हैं पका है कि नहीं है, इसको चेक करते हैं। बीच में ही कच्चा रहता है इसलिए हम बीच में ही चेक करेंगे। ये देखिए इसमें नहीं आ रहा है तो इसका मतलब ये पक चुका है। तो भी हम थोड़ी देर इसको और पका लेते हैं अच्छी तरीके से। ये देखिए अब इसको हम आराम से इसको उतार लेते हैं। अब ये देखिए इसको हम ठंडा होने देंगे, फिर उसके बाद हम इस cake को निकालेंगे। ठंडा होने के बाद ही निकालेंगे, गरम-गरम नहीं निकालेंगे एकदम हम। ये देखिए अब ये ठंडा हो चुका है, हमें गरम-गरम नहीं निकालना है। गरम-गरम में हमारा cake टूट भी सकता है, इसलिए उसको हम ठंडा करके ही निकालेंगे। चाकू से इस तरीके से चारों तरफ हम इसको इस तरीके से कर लेंगे और फिर इसको हम इस पर एक प्लेट रखेंगे इस तरीके से। इस पर हम ऊपर से प्लेट रखेंगे। अब इसको उल्टा कर देंगे और इसको थोड़ा सा हम ऐसे टैप करेंगे और फिर इसको हम देखेंगे। ये देखिए बहुत ही बढ़िया निकल के, बिल्कुल भी चिपका नहीं है, तैयार है। अब जो ये है इसको हम निकाल लेंगे। ये देखिए हमने इसको निकाल लिया। देखिए बहुत ही बढ़िया cake बनके तैयार हुआ है, स्पंजी, बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल बाजार जैसा। ये देखिए बहुत ही बढ़िया लुक आया है इसका।
अब इसको हम आराम से सीधा कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, इस तरीके से इसको हमने सीधा कर लिया है। बहुत ही बढ़िया cake बन के तैयार हो चुका है। अब इस पर मैं चॉकलेट गार्निश करूँगी। अगर नहीं है तो आप ना करें, वैसे ही बना लें। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया cake बन के तैयार हो चुका है। खाइए और बच्चों को खिलाइए। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया Suji ka cake बन के तैयार हो चुका है। बहुत ही बढ़िया, लगेगा ही नहीं आपको कि आप Suji ka cake खा रहे हैं। और इसके ऊपर मैंने थोड़ी सी चॉकलेट गार्निश कर दी है। अगर आप सभी को मेरे सूजी के cake की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं आप सभी कि आप सभी को मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।